नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ। मणिपुर में 19 जुलाई को दो महिलाओं को नग्न कर गांव में घुमाने का वीडियो वायरल हुआ था। अब ऐसी ही एक घटना पश्चिम बंगाल के मालदा में सामने आई। यहाँ भीड़ ने दो महिलाओं की पिटाई की, फिर उन्हें अर्धनग्न कर दिया गया। ये घटना भी 19 जुलाई की है। इसका वीडियो 22 जुलाई को सामने आया। वीडियो में देखा जा सकता है कि महिलाओं का एक समूह दो महिलाओं को घेरे हुए हैं। उनके बाल खींचकर चप्पलों से पिटाई की जा रही है। इसके बाद उनके कपड़े फाड़ दिए गए हैं। बीजेपी के IT cell head Amit Malviya ने वीडियो सोशल मीडिया पर शेयर किया। उनके मुताबिक यह घटना मालदा के बामनगोला पुलिस स्टेशन के पाकुआहाट इलाके में हुई। दोनों पीड़ित महिलाएं आदिवासी हैं। मालवीय ने आरोप लगाया कि जब उनकी पिटाई हो रही थी और कपड़े उतारे जा रहे थे तो पुलिस वहां मूक दर्शक बनी खड़ी हुई थी। फिलहाल पुलिस की तरफ से इस पर कोई आधिकारिक बयान नहीं आया है। पश्चिम बंगाल में महिलाओं के साथ अभद्रता का यह पहला मामला नहीं है। पंचायत चुनाव में हिंसा के दौरान भी एक महिला को नग्न कर उसकी परेड निकाली गई थी। शुक्रवार को हुगली जिले से बीजेपी सांसद लॉकेट चटर्जी ने बताया कि 8 जुलाई पंचायत चुनाव के दौरान tmc कार्यकर्ताओं ने एक भाजपा उम्मीदवार के साथ यौन उत्पीड़न किया था। उस घटना का जिक्र करते हुए लॉकेट चटर्जी रोने भी लगी। यह घटना हावड़ा जिले के दक्षिण पंचला इलाके में हुई थी। हालांकि इस मसले पर पीड़ित महिला ने पुलिस में शिकायत दर्ज कराई थी। पीड़ित द्वारा दर्ज की गई एफआईआर के अनुसार tmc उम्मीदवार हिम्मत राय ने अन्य लोगों के साथ मिलकर मतदान केंद्र पर महिला के साथ पहले मारपीट की, फिर कुछ लोगों ने साड़ी फाड़ी। महिला का आरोप है कि उसे नग्न होने के लिए मजबूर किया और सरेआम छेड़छाड़ की गई।
इसी के साथ बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।